दोस्तों यदि आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा की पूरी तैयारी दोस्तों यहाँ पे हो रही है, जो कि सत्रह अगस्त से आपकी स्टार्ट होने वाली है। दोस्तों यहाँ पे सात क्लासेस मैं आपको देने वाला हूँ, जिसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी के एंड जीके जीएस की क्लासेस मिल रही हैं लगातार। और दोस्तों आप इन सभी के पीडीएफ भी ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सभी के पीडीएफ हमारा जो ऑफिशियल मोबाइल एप्लीकेशन है Study In Hindi Official, देखिए Study In Hindi नहीं ऑफिशियल होने इसमें लगा होना चाहिए, आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ से आप पीडीएफ सभी क्लासेस, ये वाला सेक्शन जो है क्लास पीडीएफ, इस सेक्शन से सभी पीडीएफ को डाउनलोड कर, जैसे आपको क्लास खत्म होगा वहां पे आपको पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगा। तो अभी तक अगर आपने इसे डाउनलोड नहीं किया तो तुरंत प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। इसका पूरा नाम है Study In Hindi Official. यहाँ पे आप फ्री टेस्ट दे पाएंगे, नोट्स और ई बुक मिलेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिलेगा और सारे यूट्यूब क्लासेस के पीडीएफ भी अवेलेबल होंगे। तो जल्दी से कर लीजिए डाउनलोड। चलिए क्लास को शुरू करते हैं।
जो सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, पहले दर्शन में एक पेट्रोल इंजन को कैसे पहचाना जाता है? चार ऑप्शन आपके पास से देना है कि पहले दर्शन में एक पेट्रोल इंजन को कैसे पहचाना जा सकता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी स्पार्क प्लग द्वारा। पेट्रोल इंजन को गैसोलीन इंजन भी कहा जाता है। उत्तरी अमेरिका में यह एक प्रकार का आंतरिक दहन इंजन है जो स्पार्क के द्वारा चलता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत में परिवर्तित करते हैं। चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कैसे परिवर्तित करते हैं। तो इसका भी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी विद्युत जनित्र द्वारा। जो विद्युत जनित होता है जिसे हम जनरेटर कहते हैं, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करके विद्युत उत्पन्न करते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। शुष्क सेल में जो ऊर्जा संग्रहित होती है वह क्या है? आपको बताना है जो शुष्क सेल होता है जो उसमें ऊर्जा संग्रहित होती है वह क्या है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी रासायनिक ऊर्जा। जो शुष्क सेल में संग्रहित ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा होती है जो विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। कार्य करने में मानव शरीर द्वारा प्रयुक्त ऊर्जा होती है, यानी जब कार्य करने में मानव शरीर द्वारा कौन सी ऊर्जा प्रयुक्त होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी रासायनिक ऊर्जा। मानव शरीर द्वारा कार्य करने हेतु प्रयुक्त ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा होती है जो कार्बोहाइड्रेट, वसा एवं प्रोटीन के द्वारा प्राप्त होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जब एक वस्तु का वेग दोगुना हो जाता है तो इसका क्या हो जाता है? आपको बताना है जब एक वस्तु का वेग दोगुना हो जाता है तो क्या होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी संवेग दोगुना हो जाता है। जब एक वस्तु का वेग दोगुना हो जाता है तो संवेग भी दोगुना हो जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। दो असमान द्रव्यमानों की गतिज ऊर्जा समान है, तब अधिक द्रव्यमान का आवेश क्या होगा? इसके राइट आंसर बात करें दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी ज़्यादा होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों।
जब हम रबर के गद्दे वाली सीट पर बैठते हैं अथवा जब गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है, ऐसे पदार्थ में पाई जाती है। इनमें से आपको बताना है कि जो रबड़ का गद्दा होता है अगर उसमें बैठते हैं या लेट जाते हैं तो परिवर्तन हो जाता है, तो ऐसे पदार्थ में क्या पाई जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी स्थितिज ऊर्जा। जब हम रबर के गद्दे वाली सीट पर बैठते हैं अथवा जब गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है, ऐसे पदार्थ में स्थितिज ऊर्जा पाई जाती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, एक गोल आंतरिक कोना क्या कहलाता है? आपको बताना है कि एक गोल आंतरिक कोना इनमें से क्या कहलाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी फिलेट कहलाता है। जो एक गोल आंतरिक कोना होता है उसे फिलेट कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, रेल की पटरियों के नीचे चौड़े लकड़ी के पट्टे लगाए जाते हैं क्यों? आप सभी लोगों ने देखा होगा कि रेल के पटरियों के जो नीचे चौड़े लकड़ी के पट्टे जो लगाए जाते हैं वो क्यों लगाए जाते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, गाड़ी द्वारा उत्पन्न दबाव को कम करने के लिए। तो आप सभी जानते होंगे कि रेल के पटरियों के नीचे चौड़े लकड़ी के पट्टे, जिसे स्लीपर भी कहते हैं, लगाया जाता है, जिससे गाड़ी द्वारा उत्पन्न दबाव को कम किया जा सके। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। रेल पथ में फिश प्लेट का काम है। आपको बताना है कि जो रेल पथ है, ये सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, स्पेशली रेल से संबंधित है, रेलवे से। तो आपको बताना है रेल पथ में फिश प्लेट का क्या काम है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी दोनों पटरियों को जोड़े रखना। रेल पथ में जो फिश प्लेट का कार्य है दोनों पटरियों को जोड़े रखना होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
दोस्तों आपका जो आगामी एग्जामिनेशन है उस Group D, उसके लिए बहुत सारे अच्छे अच्छे ई बुक्स मैंने बनाए हैं जो निश्चित तौर पे आपको लेके प्रिपरेशन को और स्ट्रांग करना चाहिए। देखिए जीके के लिए आपको कहीं नहीं जाना है, 70 ज्यादा टॉपिक मैंने जीके के जितने भी टॉपिक पूछे जाते हैं टॉपिक वाइज, जिसकी आपकी रिक्वायरमेंट सबसे ज्यादा है, तो आप टॉपिक वाइज सारा स्टैटिक जीके एंड जीके खत्म कर सकते हैं इस ई बुक से, जिसमें सारे टॉपिक एक साथ इनबिल्ड किए गए हैं। तो इस ई बुक को आप जरूर ले लीजिएगा और जितने भी टॉपिक हैं सबको रिवाइज कर दीजिए, क्योंकि सारे आपके एग्जामिनेशन ओरिएंटेड हैं। एंड साइंस का देखिए आपका वेटेज 25 नंबर के आपकी परीक्षा में, तो 1000 क्वेश्चन दोस्तों, जिसमें आपके पिछले 10 वर्षों में जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान के प्रश्न जो बार बार पूछे गए, कंप्लीट डिटेल के साथ इसे भी कवर किया गया है। दूसरा e book and third e book दोस्तों मैथ का है। दोस्तों मैथ का ये 500 क्वेश्चन का सुपर गेस क्वेश्चन रेडी किया गया है, स्पेशली railway group D examination जो 2022 में होने वाला है। सभी प्रश्नों के हल आपको दिए गए हैं नवीनतम पैटर्न पर आधारित, जिससे कि आप सभी चीजों, सभी जो क्वेश्चन उनके प्रैक्टिस करके एग्जामिनेशन में जाएं। ये तीनों ई बुक बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको निश्चित तौर पर आपको इसे लेना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक है, लेके सारे का प्रैक्टिस स्टार्ट कीजिए और एकदम अच्छे से एग्जामिनेशन दीजिए।
इंजन से पावर आवेगों को शिथिल करने के लिए प्रयुक्त है। चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि इंजन से पावर <coughs> आवेगों को शिथिल करने के लिए क्या प्रयुक्त है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी क्लच।
जो इंजन से पावर आवेगों को शिथिल करने के लिए क्लच का प्रयोग करते हैं, क्योंकि यह गियर और गियर बॉक्स को इंजन से मुक्त कर देता है, जिससे शक्ति को कार्य में संपरिवर्तित नहीं कर पाता है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। एक राकेट और एक जेट इंजन भिन्न हैं क्योंकि, इनमें से बताना है कि एक राकेट और <coughs> एक जेट इंजन इनमें से क्यों भिन्न है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ई है। उसका राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ई, सी और डी। एक राकेट और जेट इंजन भिन्न क्यों हो? क्योंकि राकेट राकेट में ऑक्सीजन की आपूर्ति की व्यवस्था उसी में होती है, जबकि जेट हवा बाहर के वातावरण से प्राप्त करता है। और हो जाएगा राकेट किसी यान को अंतरिक्ष तक ले जाता है, जबकि जेट नहीं, ये ये नहीं होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। निम्न में से किसमें नॉट का उपयोग किया जाता है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि इनमें से किसमें नॉट का उपयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी गति में। नॉट का उपयोग जलयानों की गति के मापन में होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। पिंड का भार शून्य नहीं होगा। चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि पिंड का भार इनमें से कहाँ पर शून्य नहीं होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी किसी घर्षणहीन सतह पर किसी पिंड का भार शून्य नहीं होता है, क्योंकि पिंड के भार पर उसके घर्षण का फर्क नहीं होता। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। चंद्रमा की सतह से एक चट्टान को लाया जाता है तब क्या होगा? जब चंद्रमा की सतह से एक चट्टान को लाया जाता है तब क्या परिवर्तन होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी इसका भार परिवर्तित हो जाएगा किंतु इसका द्रव्यमान परिवर्तन नहीं होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अगर हम चंद्रमा की सतह से किसी पिंड को पृथ्वी पर लाने पर उसका भार चंद्रमा पर उसके भार का छः गुना हो जाएगा, जबकि उसका द्रव्यमान अपरिवर्तित रहेगा, क्योंकि द्रव्यमान स्थिर निरपेक्ष होता है और पदार्थ का एक मौलिक गुण होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। बादलों की दिशा एवं गति को मापने वाला यंत्र कहलाता है। चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है <coughs> कि बादलों की दिशा और गति को मापने वाला यंत्र क्या कहलाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी नेफोस्कोप। एनीमोमीटर, अगर हम बात करें एनीमोमीटर की दोस्तों तो इससे हवा की शक्ति तथा गति, और रेन गेज की बात करें दोस्तों तो वर्षा की मात्रा, और नेफोस्कोप से बादलों की दिशा एवं गति, और हाइड्रो <coughs> हाइग्रोमीटर से हम आर्द्रता का मापन किया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अल्टीमीटर से क्या नापते हैं? चार ऑप्शन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है दोस्तों, आपको बताना है कि अल्टीमीटर होता है उससे इनमें से क्या मापते हैं। <clears throat> तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी भूतल से ऊंचाई। अल्टीमीटर से ऊंचाई मापी जाती है और वायुमंडलीय दाब को बैरोमीटर से मापते हैं और धारा की सामर्थ्य को वोल्ट में एवं सुनाई देने में अंतर को डेसिबल से मापते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही हो। आपको बताना है लिफ्ट में मैक्सिमम लोग बैठे होंगे तो एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही हो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी त्वरण के साथ नीचे। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, मैक्सिमम क्वेश्चन में मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आपको बता दें कि जब लिफ्ट त्वरित गति से नीचे की ओर जा रही हो तो लिफ्ट में स्थित किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार उसके वास्तविक भार से कम होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मनुष्य लिफ्ट में कब अपना भार महसूस करता है? चार ऑप्शन है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। बताना है कि मनुष्य लिफ्ट में अपना भार कब महसूस करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी त्वरण के साथ ऊपर जाते समय। यानी जब मनुष्य लिफ्ट में त्वरण के साथ ऊपर जाते समय अपना भार महसूस करता है। जब लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर या नीचे गति करती है तो लिफ्ट में स्थित पिंड के भार में कोई परिवर्तन नहीं महसूस होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पृथ्वी से चंद्रमा पर जाकर वापस लौटने पर अंतरिक्ष यान के रॉकेट को किसके विरुद्ध कार्य करने के लिए अधिकतम ऊर्जा की आवश्यकता होगी? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि जो पृथ्वी से चंद्रमा पर जाकर वापस लौटने पर अंतरिक्ष यान के रॉकेट को किसके विरुद्ध कार्य करने के लिए अधिकतम ऊर्जा की आवश्यकता होगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी उड़ान शुरू करते समय पृथ्वी का गुरुत्व। <clears throat> यानी पृथ्वी पर पलायन वेग का मान ग्यारह दशमलव दो किमी प्रति सेकेंड होता है। अंतरिक्ष यान को यह वेग प्रदान करने के लिए अत्यधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यही कारण है कि अंतरिक्ष यान में कई चरणों वाले रॉकेटों का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। शरीर का वजन, बॉडी का वेट, आपको इनमें से बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी शरीर का वजन जो होता है वो ध्रुवों पर अधिकतम होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं पाए जाने का कारण क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है दोस्तों, जो चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं पाए जाने का कारण क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी गुरुत्वाकर्षण बल की अधिक क्षीणता के कारण चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं पाए जाते हैं।
और इसका कार्य एक है कि वायुमंडलीय गैसों का वेग चंद्रमा पर पलायन वेग से अधिक होता है, जिससे गैसें पलायन कर जाती हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। एक शिकारी वृक्ष पर लटके एक बंदर के सिर को लक्ष्य करके गोली चलाता है। गोली चलने के ठीक समय बंदर कूद जाता है। वैसी दशा में गोली क्या होगा? इनमें से आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी बंदर के सिर में छेद कर देगी। आपको बता दें जब गोली बंदर के सिर में छेद कर देगी, क्योंकि गोली छूटने के पश्चात गोली एवं बंदर दोनों समान ऊर्ध्वाधर त्वरण जी कार्य करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक ट्रक तथा एक कार समान गतिज ऊर्जा के साथ गतिशील है, उन्हें रोकने के लिए अगर समान बल प्रयुक्त किया जाता है तो क्या होगा? इनमें से आपको बताना है कि ट्रक तथा कार समान गतिज ऊर्जा के साथ आगे बढ़ते हैं तो उन्हें रोकने के लिए अगर समान बल प्रयोग किया जाए तो क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी दोनों ही ठहरने के पूर्व एक समान दूरी तय करेंगे, क्योंकि ट्रक और कार दोनों एक समान गतिज ऊर्जा के साथ गतिशील हैं तथा उन्हें रोकने के लिए एक समान बल प्रयोग किया जाता है, इसलिए दोनों ही ठहरने के पूर्व एक समान दूरी तय करेंगे। चलिए लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। भौतिक तुला कार्य करता है, बताना है कि इनमें से भौतिक तुला किस पर कार्य करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी समानांतर बल के नियम पर। भौतिक तुला समानांतर बल के सिद्धांत पर कार्य करता है और संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर रॉकेट कार्य करता है। <clears throat> तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चैनल वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों तो एक लाइक जरूर करिएगा। चैनल पे हमारे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम लगातार Group D exam की तैयारी करा रहे हैं, जो कि आने वाले एग्जाम है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सारे के सारे वीडियो हैं, तो वीडियो आप पूरा जरूर देखिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।